दोस्तों नमस्कार, INBCN NEWS की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में मैं रूपा पंडित आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हमने अपने स्टूडियो में खास तौर पर आमंत्रित किया है सिंघानिया ड्राई फ्रूट्स की डायरेक्टर, साथ ही director of 24 star pride club, साथ ही उप महामंत्री महाराष्ट्र राज्य अग्रवाल सम्मेलन nagpur शहर, साथ ही INBCN NEWS द्वारा वुमन अचीवर्स 2022 की अवार्ड से सम्मानित कविता सिंघानिया की। कविता मैम, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you so much.
दोस्तों वैसे तो इनकी अचीवमेंट्स की लिस्ट काफी लंबी है, तो मैं चाहूँगी कि ये हमारे दर्शकों को ये अपना परिचय खुद ही दे। मैम सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आप अपना परिचय हमारे दर्शकों को बताएँ।
नमस्कार, मैं कविता सिंघानिया। मेरा जन्म दुर्ग शहर में हुआ, छत्तीसगढ़, रुंगटा फैमिली में, जिसमें हम दो भाई और दो बहनें हैं। और बचपन से ही मुझे आध्यात्मिक में बहुत रुचि रही है और साथ में भैया का और हमारी सब भाभियों का, परिवार का हमेशा बहुत सपोर्ट मिला है हर चीज़ में।
हम्म,
कैसे हम लाइफ में, कैसे हम हर चीज़ को कैसे मैनेज करें, वो बचपन से ही भैया ने हमें बहुत अच्छे से सिखाया। और बस जब यहाँ पर मैरिज हुई तो साथ में हमारे जो हस्बैंड है शशिकांत सिंघानिया, उसका भी मुझे बहुत बहुत सहयोग मिला। और साथ में ही मेरा बेटा है प्रखर, प्रखर का भी मुझे बहुत बहुत हमेशा सपोर्ट रहा कि मम्मी आपको हमेशा, उसने हमेशा अपनी मम्मी के लिए चाहा कि मेरी मम्मी इज़ द बेस्ट। <laughs> प्रखर, प्रखर के मन में हमेशा ये रहता था।
हम्म, हम्म, क्या बात है।
तो बस प्रखर का और मेरे हस्बैंड का ये सब सपोर्ट के कारण ही आज मुझे लगता है कि मैं यहाँ आप लोगों के साथ में हूँ।
हाँ,
और हम, मैं अग्रवाल समाज से बिलोंग करती हूँ, तो हमारे एक महाराष्ट्र राज्य अग्रवाल सम्मेलन है, उसके मुझे उप महामंत्री के रूप में चुना गया।
जी।
और साथ में मैं हथेली ग्रुप है हमारा, प्रेरणा महिला संगठन है, ऐसे कई अपने जो मारवाड़ी समाज है उससे मैं जुड़ी हुई हूँ।
हम्म, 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 जी।
साथ में मैं आध्यात्मिक संस्था से भी जुड़ी हुई हूँ, ब्रह्मा कुमारी से, जो मैं बहुत दिल से उस संस्था को मैं बिलीव करती हूँ।
जी। क्या बात है।
और बचपन से ही मुझे उस चीज़ में रुचि रही। जब मैं क्लास नाइन्थ में थी तब से ही मैं, मैं वहाँ की मेंबर हूँ।
हाँ, जी, बहुत अच्छी बात है मैम, और ये काफ़ी अच्छी उपलब्धि है। और जैसा कि आपने अपना परिचय दिया तो उससे एक बात तो साबित हो गई कि आप फैमिली ओरिएंटेड वुमेन हैं। मतलब आपके परिवार में इतने अच्छे संस्कार आपको मिले हैं कि आज आप आध्यात्मिकता हो या फिर सामाजिक क्षेत्र है, हर क्षेत्र में आप अपना बढ़ चढ़ कर योगदान दे रही हैं। अ, मैडम मैं ये पूछना चाहूँगी कि आप एक सामाजिक परिवार की बहू हैं जिसमें हमेशा आपके पति का, अ, साथ जो है वो कंधे से कंधे मिलाकर आपने उनके साथ काम किया है, वो भी आपको सपोर्ट करते हैं। आज सिंघानिया, अ, ग्रुप के व्यापार को जो है वो आप काफी आगे बढ़ा रही हैं, तो इसके लिए आप किस तरह से मेहनत करती हैं?
अ, मैं हमेशा जब कोई भी चीज़ को जब हम करते हैं, सबसे पहले मुझे लाइफ में लगता है कि पेशेंस होना चाहिए हमें।
पेशेंस, बिल्कुल।
हमेशा वो उस चीज़ को मैं बहुत बिलीव करती हूँ और भगवान को मैं हमेशा साथ में लेके चलती हूँ।
हम्म,
ये मेरे शुरू से ही रहा है कि जब भी कोई, चाहे मेरा बेटा का कुछ exam हो, चाहे मेरे हस्बैंड के साथ में कुछ भी रहे, मैं हमेशा उनको भी यही गाइड करती हूँ कि तुम दोनों चीज़ का बैलेंस करो। तो हमें साथ में आध्यात्मिकता, सामाजिकता, हम दोनों को जब बैलेंस लेके चलते हैं तो हमें हर चीज़ में हमें हाई लेवल पे हम जाते हैं।
हम्म, मतलब जीवन में अगर आप तरक्की करना चाहते हैं या फिर समाज में अपना एक ओहदा रखना चाहते हैं तो उसके लिए पेशेंस मतलब सहन शक्ति रखना बहुत जरूरी है।
पेशेंस बहुत ज़रूरी है और साथ में दृढ़ता, दृढ़ता जो बोलते हैं ना, मतलब ठान ले कि हमें ये करना है, तो फिर दुनिया की बोलते हैं ना, और आपको रोक नहीं सकती।
जी। किसी काम को ठान ले। हाँ, हाँ। जी। कोई भी ताकत आपको नहीं रोक पाती।
और बोलते हैं ना, जब हम निस्वार्थ संकल्प करते हैं, निस्वार्थ मतलब बिना सेल्फिश के जो अपन कार्य करते हैं, तो उसमें पूरे वर्ल्ड की सारी कायनात मिल जाती है अपने से, तब हम उस कार्य को हम आगे बढ़ा सकते हैं।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। क्या बात है। क्या बात है। अ, मैम हमने सुना है कि आप समाज सेवा के साथ ही आध्यात्मिक संस्था से भी जुड़ी हुई है, तो आपकी संस्था महिलाओं के हित में कैसे कार्य करती है?
हम्म। आ, ये तो मतलब इसके बारे में निशब्द भी मैं बोलूँ तो क्या है, लेकिन महिलाओं को आगे बढ़ाने का रोल जो इस संस्था में अगर आप कभी आके देखेंगे ना, तो आप भी बोलोगे कि अमेजिंग, यहाँ पर इतना कारवां ऐसा बनते जा रहा है और बढ़ता जा रहा है।
हम्म, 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 हम्म,
और महिलाएं इसमें पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी महिला संस्था है, जहाँ पर सारी ब्रह्मा कुमारी दीदी लोग जो यहाँ पर जो सेवा कर रही है, वो अपने आप में बहुमूल्य सेवा है।
जी, मैं जानना चाहूंगी मैम कि ब्रह्मा कुमारीज में आप किस तरह से सहयोग करती हैं?
और आ, ब्रह्मा कुमारी इसमें जैसे मैं एक फैमिली में रहती हूँ, मेरे हस्बैंड है, मेरा बेटा है, तो उन और मेरी मदर इन लॉ भी हमारे साथ में ही हैं, तो उन सबको देखते हुए, उनको सबको संभालते हुए मैं दोनों चीज़ मैनेज करती हूँ।
जी। हाँ, हाँ। जी। हम्म, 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 हम्म,
तो मैं मैं लाइफ में बहुत टेंशन फ्री फील करती हूँ। जब मैं वहाँ से जुड़ी हुई हूँ तो यहाँ की जो लाइफ है वो मेरे को मैनेज करना ईजी हो जाता है। और वहाँ पर जैसे बड़े-बड़े जैसे प्रोग्राम्स होते हैं, वहाँ पर जैसे अभी माइंड बॉडी मेडिसिन हुआ, ऐसे बड़े-बड़े प्रोग्राम्स हमारे ये जो विश्व शांति सरोवर है जामठा, वहाँ पर बड़े-बड़े सेमिनार्स वेबिनार होते रहते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
जैसे रोटरी क्लब वालों ने प्रोग्राम कराया तो उसमें मैं एज ए कन्वीनर थी और वहाँ का प्रोग्राम बहुत ही सुंदर हुआ। उसमें 800 से नाइन हंड्रेड लोग ने पार्टिसिपेट लिया।
जी।
और अभी एक हमारा वुमेन अचीवर अवार्ड हो रहा है जिसमें 24 स्टार क्लब ब्रह्मा कुमारी कोलाबोरेशन में है।
हम्म, हम्म,
और ये जो अवार्ड फंक्शन होने जा रहा है, इसमें भी मैं एज ए ऑर्गेनाइजिंग टीम में हूँ। और मेरा एक संकल्प था कि अवार्ड तो हर जगह होते हैं, बहुत जगह होते हैं nagpur में, लेकिन क्यों ना हम ब्रह्मा कुमारी इसके जो सबसे बड़ी संस्था है महिलाओं के, क्यों ना हम उनके हाथों से अवार्ड लें।
तो एक दिली ख्वाहिश थी मेरी कि ये प्रोग्राम मैं यहाँ करना चाहती हूँ।
हम्म,
और जब मैंने कमेटी में रखा तो मेरी फ्रेंड डॉक्टर रीचा, तो उसने भी मेरा पूरा सहयोग दिया। बोले क्यों नहीं, हम ऐसी जगह में अगर हम प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करेंगे तो ये हमारा सौभाग्य है। तो ये ऐसा ये हमारा प्लानिंग हुई।
क्या बात।
और अभी रिसेंटली हमारा ट्वेल्व मार्च को संडे ये हमारा वुमेन अचीवर अवार्ड होने जा रहा है, संडे इवनिंग चार बजे।
हम्म,
और उसमें सबसे खास बात यह कि रशिया से खास हमारी चक्रधारी दीदी जो आ रही हैं, वो वो अपने आप में एक बहुमूल्य हस्ती है, आध्यात्मिक क्रांति वो हमारे लिए, वो दीदी का आना वो हमारे लिए परम सौभाग्य है।
हम्म,
तो ये हम एक बहुत ही ब्लिसफुल कर रहे हैं कि दीदी का आना इस प्रोग्राम में हो रहा है।
जी।
और साथ में डॉक्टर सविता जो पूरे वुमेन्स विंग की कोऑर्डिनेटर है और हमारी चक्रधारी दीदी वुमेन्स विंग की चेयरपर्सन है, तो ये दोनों ही हमारे प्रोग्राम में आ रहे हैं।
जी बिल्कुल। दर्शक, मैं बताना चाहूँगी कि ब्रह्मा कुमारी अपने आप में ही ओम शांति का एक खूबसूरत प्रतीक है, जहाँ जाने मात्र से ही आपको जो शांति की अनुभूति होती है, शायद पूरे विश्व में ऐसी अनुभूति कहीं ना हो। और ये अपने आप में काबिल तारीफ बात है कि रशिया से nagpur में ब्रह्मा कुमारी से दीदी यहाँ पर पधार रही है, हम सब के लिए ये बहुत ही सौभाग्य की बात है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आने वाली 12 मार्च को 24 स्टार प्राइड क्लब की ओर से एक बहुत ही बेहतरीन प्रोग्राम यहाँ पर वुमन अचीवर्स अवार्ड आयोजित होने जा रहा है, तो आप ज़रूर वहाँ विजिट करें। अ, कविता मैम, मैं ये पूछना चाहूँगी कि सबसे पहले आपने जो था अपनी सफलता का श्रेय अपने पति, अपने परिवार इनको दिया, लेकिन इसमें एक नाम जो था वो बहुत ही अहम है, क्योंकि हमने सुना है कि आपका बेटा यानी कि प्रखर, जो कॉमर्स फील्ड में 99% लेके उसने पूरे विदर्भ का नाम रोशन किया है, लेकिन सिर्फ नाम ही नहीं रोशन किया, बल्कि हमने सुना है कि वो एक बहुत ही प्यारा मतलब मोटिवेशनल स्पीकर है, जिसे शायद ऐसा कोई भी विषय ना हो जिसका नॉलेज नहीं है। तो कैसा महसूस करती हैं आप, ऐसे बच्चे की माँ हैं आप, और एक सॉफ्ट कॉर्नर होता है हर माँ का अपने बेटे के प्रति, तो क्या आप, मैं चाहूंगी कि हमारे दर्शकों को अपने बेटे के बारे में कुछ बताएं।
सबसे पहले तो मैं आपको बताई कि मैं काफ़ी छोटी थी तभी मैं ब्रह्मा कुमारी से जुड़ी थी।
जी।
आ, लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर बताऊंगी कि जब मैं प्रेग्नेंट हुई तो जब प्रखर आया मेरी गोद में, तो आप बिलीव नहीं करोगे, मेरे उस समय में एक एक संकल्प में मेरा ध्यान था कि जैसे बोलते हैं ना कि अर्जुन जब गोद में था, कोख में था अर्जुन, तो उसने अपनी माँ के मुख से चक्रव्यूह का राज जाना था।
हम्म, हम्म,
अभिमन्यु के बारे में आप सुना होगा कि उसने चक्रव्यूह का राज कुछ अधूरा जान लिया था।
हम्म,
लेकिन मैं हमेशा से सोचती थी कि जब प्रखर आया तो मैं एक एक संकल्प पे थॉट पे अपना ध्यान केंद्रित करती थी कि मेरे संकल्प उस तक पहुंच रहा है प्रखर के पास। तो वो आप बिलीव करोगे, जब प्रखर जब से मेरी गोद में आया तो नाइन्थ मंथ मेरे एक एक थॉट लेवल पे मेरा फोकस था।
क्या बात है।
और जब वो आया तो प्रखर को मैंने हमेशा आध्यात्मिकता का भी उसको मैंने फोकस रखा कि प्रखर लाइफ में केवल अपने को आगे बढ़ना है तो हमें कैसे आगे बढ़ना है, तो उसे हमेशा मॉरल सपोर्ट, आध्यात्मिक सपोर्ट इसको प्रखर को हमेशा मिला।
हाँ, हाँ।
तो उसके पास में निर्णय लेने की शक्ति, ये सब पावर जो थी ना प्रखर के पास में, वो बचपन से ही ग्रो होती गई।
हाँ, हाँ।
और उसके पास में एक बोलते हैं ना भगवान की देन थी, जो प्रखर, प्रखर मतलब मेरे लिए मुझे लगता है एक गॉड गिफ्ट है।
अच्छा।
ये मुझे हमेशा फील होता है और आज भी मैं बहुत प्राउड फील करती हूँ कि ऐसा बेटा मिलना सच में मेरे लिए सौभाग्य की बात है।
तो मैम बच्चा जो है आपका बेटा, वो स्टार्टिंग से ही टैलेंटेड था और या फिर आप जो टैलेंट उसमें कूट-कूट के भरा उसका श्रेय कहीं न कहीं आध्यात्मिकता को भी देती हैं?
हाँ, वो, वो तो है ही ना। जैसे आज देखो कई हर माँ चाहती है कि अपना मेरा बेटा बेस्ट हो, ऐसी कौन सी माँ है जो नहीं चाहेगी कि बेटा बेस्ट हो, लेकिन उस बेटे को बेस्ट बनाने में माँ को तो हंड्रेड परसेंट रहता ही है, लेकिन साथ में मेरे साथ में जो आध्यात्मिक शक्ति जुड़ी हुई है, मैं उसको श्रेय देना चाहूँगी कि प्रखर को बनाने में उनका नाइन्टी परसेंट होगा तो शायद मेरा टेन परसेंट होगा।
हुँ। हाँ, हाँ। क्या बात है। बहुत बड़ी बात है अपने आप में, क्योंकि बच्चा जो है, हम लोग आजकल देखते हैं कि हर माँ-बाप अपने बच्चों को केवल किताबी शिक्षा देने पर मजबूर करता है, लेकिन आज मुझे ऐसा लगता है कि बच्चों को एजुकेशन के साथ ही साथ कहीं ना कहीं उसमें संस्कार भी होने बहुत ज़रूरी है और ये संस्कार सही मायने में इसी तरह के धार्मिक और आध्यात्मिकता से जुड़े चीज़ों से ही मिल सकती है। दोस्तों, INBCN की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है।
कविता मैम, मैंने सुना है कि महिलाओं को आगे बढ़ाने में आप बहुत ज़्यादा मतलब उन्हें मोटिवेट करते रहती है हमेशा कि आप घर तक सीमित मत रहो, बल्कि अपना जो टैलेंट है वो बाहर भी दिखाओ, ताकि जब एक लेडीज़ दो से जुड़ती है तो दो चार से जुड़ती है और ऐसे में जो एक चेन बनती है महिलाओं के हित में जो कारवां चलते रहता है वो अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। तो चूँकि अब आठ मार्च है, महिला दिवस है, तो मैं कहना चाहूँगी कि महिला दिवस के उपलक्ष्य में आप हमारे जो दर्शक हैं उसमें बहुत से लोग हैं जो आपको देख रहे हैं, उन्हें क्या मैसेज देना चाहेंगी?
सबसे पहले तो आप सभी को महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और महिलाओं के लिए मेरे मन में एक बहुत ही सॉफ्ट कॉर्नर रहा है, क्योंकि मेरे मन में हमेशा ये रहता है कि मैं कैसे महिलाओं को आगे बढ़ाऊं। इस बार जब आप बिलीव नहीं करोगे, नॉमिनेशन स्टार्ट था, जो जितनी महिलाओं को मैं जानती थी वो अपना नॉमिनेट ही नहीं करना चाह रही थी अपने आप को।
अच्छा,
मैंने उनको पकड़ पकड़ के करवाया कि प्लीज़ आप सामने आओ, हम आपको सत्कार करना चाहते हैं, अपना टैलेंट को आप क्यों छुपाना चाहते हो। तो मेरे मन में एक दिल से है कि मैं, मुझे मन में हमेशा लगता है कि कैसे मैं महिलाओं को आगे बढ़ाऊँ और आगे भी महिलाओं को लिए मैं बहुत अच्छे कार्य करना चाहती हूँ। बस आप सब लोग का आशीर्वाद हमेशा ऐसा बना रहे और बस थैंक यू सो मच.
क्या बात है। तो कविता मैम, मैं आपसे पूछना चाहूंगी मेरा लास्ट सवाल, आगे की प्लानिंग बताइए। अभी तक तो आपने महिलाओं के हित में बहुत से काम किए हैं, आध्यात्मिकता के क्षेत्र में कार्य किया है, एज अ सोशल वर्कर आपने काम किया और एक बीइंग अ वुमेन आप घर के साथ ही साथ अपने जो बिजनेस है वो भी बहुत बखूबी निभा रही हैं। तो आने वाले दिनों में और आपकी क्या प्लानिंग है?
अ, मेरी प्लानिंग सभी सभी क्षेत्र में मुझे ग्रो करना है।
जी,
बिजनेस है, बिजनेस को भी बहुत हाई लेवल में पहुंचाना है और साथ में बेटा है, बेटे को भी एक उसको अचीवमेंट तक जाना है।
क्या
हस्बैंड है, उसके हमेशा कंधे से कंधे मिलाकर उनकी हर ज़रूरत को पूरा करना है और साथ में जो मेरा परिवार है उस परिवार को भी मैं मेरे से संतुष्ट रहे, कैसे संतुष्ट रहे उनको भी मैं मैनेज करना चाहती हूँ। और आगे मैं वुमेंस के लिए ज़रूर बहुत अच्छा कार्य करने की, ये मेरा ड्रीम है कि मैं बहुत अच्छा कार्य करूँ वुमेंस का।
क्या बात है। दोस्तों, INBCN की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आज हमने खास तौर पर महिला दिवस को ध्यान में रखते हुए महिलाओं के हित में काम करने वाली कविता सिंघानिया मैम को आमंत्रित किया था। मैम, एक बार फिर आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much.
दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में उपस्थित हुई थी कविता सिंघानिया मैम, जो कि dry fruits Singhania dry fruits की डायरेक्टर है, साथ ही साथ director of 24 star pride club, उप महामंत्री महाराष्ट्र राज्य अग्रवाल सम्मेलन nagpur शहर, साथ ही INBCN NEWS द्वारा वुमन अचीवर्स अवार्ड 2022 से सम्मानित है। INBCN की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में अगले सप्ताह फिर मिलेंगे एक खास शख्सियत को लेकर। तब तक के लिए मुझे यानी कि रूपा पंडित को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।